Hello cyber worms, welcome back. मैं हूं अनिल यादव और आप देख रहे हैं cyber guard powered by NeatRoots. तो गाइस, इस वीडियो के अंदर हम देखने वाले हैं एसएमबी एनालिसिस के अंदर enum4linux को कैसे यूज करना है और ये टूल किस चीज़ को परफॉर्म करता है। तो बेसिकली enum4linux का काम होता है किसी भी एक विक्टिम के ऊपर या फिर मान लो किसी भी एक particular IP address, name, address और बाकी सारी डिटेल्स को निकालना और फाइल शेयरिंग में भी मदद करना। तो इसको यूज करने के लिए आपको क्या करना है, सिंपली आ जाना है अपने एप्लीकेशन के अंदर, वहाँ पर आ जाना है आपको एसएमबी एनालिसिस के अंदर और उसके बाद enum4 tool पर सिंपली इसको क्लिक करके रन कर देना है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं, जैसे कि पिछली वीडियोस में भी आपने देखा होगा कि आखिर टूल्स में क्या-क्या फंक्शंस होती है और उसको कैसे आप यूज कर सकते हैं। तो उसी तरह से इस टूल के अंदर भी आप देख सकते हैं ये सारे ऑप्शंस है और इसमें एडिशनल ऑप्शंस भी हैं और यहाँ पर दिखाया गया है कि कैसे आप इसको यूज कर सकते हैं। तो अभी हम क्या करने वाले हैं, इसको प्रैक्टिकली रन करके देखने वाले हैं। तो प्रैक्टिकली स्टार्ट करने से पहले मैं आपको बता दूं कि हैकिंग इलीगल है और इसको परफॉर्म करने से पहले आपको विक्टिम से उसकी परमिशन लेना जरूरी होता है। तो अभी हम क्या करने वाले हैं, यहाँ पर सिंपली जो काली मशीन है उसको हम रूट एक्सेस दे देते हैं। तो उसके लिए हम यहाँ पर कमांड डालेंगे sudo su और फिर एंटर कर देंगे और फिर अपना पासवर्ड डाल देंगे। तो इसको रूट एक्सेस मिल चुका है। तो अभी हम क्या करेंगे कि जो हमारे डिवाइस का आईपी एड्रेस है उसी पर हम अटैक करके चेक करेंगे। तो उसके लिए हम क्या करेंगे, न्यू टैब ओपन करते हैं और यहाँ पर मैं कमांड डालता हूँ ifconfig, उसके बाद एंटर कर देता हूँ। तो यहाँ पर मैं inet का आईपी एड्रेस जो है उस पर अटैक करके दिखाने वाला हूँ। तो इसके लिए हम क्या करेंगे, इसको कॉपी करेंगे और फिर यहाँ आने के बाद सिंपली पहले हम इसको पिंग करके चेक कर लेते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं ये रन हो रहा है, यहाँ पर पैकेटेज सेंड हो रही हैं। तो अभी हम इसको कंट्रोल सी प्रेस करके रोक देते हैं और फिर अपने टूल को यहाँ पर रन करते हैं। तो इसके लिए हमें यहाँ पर टाइप करना है enum4linux और उसके बाद अपना आईपी एड्रेस डाल देना है और फिर इसको एंटर कर देना है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं ये टूल रन होना स्टार्ट हो चुका है। यहाँ पर आपका टारगेट आईपी एड्रेस है, रीड रेंज है, ये सारी चीज़ें आपको दिखा देगा। बट जैसे कि मैंने आपको बताया है कि यहाँ पर मैं अपना खुद का आईपी एड्रेस यूज कर रहा हूँ, जो कि ये एक यूनिवर्सिटी का आईपी एड्रेस है, इसलिए यहाँ पर आपको एक्चुअल डेटा नहीं मिलेगी। बट आप अगर किसी पर अटैक कर रहे हैं या फिर आप किसी विक्टिम के बारे में सारी इन्फॉर्मेशन निकालना चाहते हैं, उस पर Enumeration करना चाहते हैं, तो आप इस टूल को रन कर सकते हैं इसी तरह से जैसे कि मैंने कमांड डालकर रन किया है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं स्टार्ट में टारगेट इन्फॉर्मेशन आएगा, उसके बाद यहाँ पर इनोमरेटिंग वर्क ग्रुप आएगा या फिर मान लो डोमेन नेम्स जितने भी हैं उस आईपी एड्रेस के अंदर वो सारे दिखा देगा। यहाँ पर कुछ नहीं है इसलिए नहीं दिखा रहा है। उसके बाद एनबीटी स्टेट इन्फॉर्मेशन, तो इसका काम क्या होता है कि नेटवर्क स्टेटस और प्रोटोकॉल स्टैटिस्टिक्स को शो करना। इसी तरह से आप जब नीचे देखेंगे तो यहाँ पर आपको दिखेगा सेशन चेक, तो इसके अंदर आपको बहुत सारे यूजर नेम और बहुत सारे ऐसे इन्फो मिल जाएंगी जिससे कि आप बहुत सारे Enumeration कर सकते हैं या फिर इंफॉर्मेशन निकाल सकते हैं। अभी वैसे यहाँ पर शो नहीं कर रहा है, बट जब आप प्रैक्टिस करेंगे और अपने विक्टिम के ऊपर इसको प्रैक्टिकल करेंगे तो वहां पर आपको ये सारी इन्फॉर्मेशन शो हो रही होगी। तो अभी हम क्या करने वाले हैं कि जैसे मैंने आपको बताया है कि इस टूल को रन करने के लिए Enum4linux और उसके बाद ऑप्शंस और उसके बाद आईपी एड्रेस डालना है। तो उसी को अब हम प्रैक्टिकली देख लेते हैं कुछ कमांड्स या फिर कुछ और एक्स्ट्रा ऑप्शंस डालकर कैसे हम और भी कमांड्स डाल के यहाँ पर इस टूल को रन कर सकते हैं। तो उसके लिए हमें क्या करना है, यहाँ पर सिंपली टाइप करना है enum4linux और फिर हाइफन यू और फिर आईपी एड्रेस और उसके बाद आपको यहाँ पर आईपी एड्रेस पेस्ट कर देना है और फिर इसको आपको इंटर कर देना है। तो वैसे आई थिंक यहाँ पर कुछ ये इन्फॉर्मेशन शो नहीं करेगा क्योंकि मैं अभी यूनिवर्सिटी का वाईफाई यूज कर रहा हूँ, तो इसीलिए यहाँ पर वैसे सारे इन्फॉर्मेशन शो नहीं करेगा और वो उसको मैं शो भी नहीं करना चाहता हूँ क्योंकि ये एक यूट्यूब की पॉलिसी के अगेंस्ट है और किसी की भी इंफॉर्मेशन ऐसे सबको शो करना इलीगल है। इसीलिए आप इसको जब प्रैक्टिकल करेंगे तो वहाँ पर आप इसको रन करके चेक कर सकते हैं। तो यहाँ पर आप जैसे कि मैंने बताया था कि यहाँ पर कुछ शो नहीं होगा, इसलिए यहाँ पर नहीं शो हुआ। बट जब आप किसी आईपी एड्रेस या फिर किसी डोमेन नेम पर वहाँ पर अटैक करेंगे तो आपको इस सेशन चेक के नीचे दिखेगा यूजर्स का सेक्शन, जिसके अंदर आप देखेंगे कि आपको बहुत सारे यूजर नेम्स और उनके कुछ डिटेल्स शो हो रही होंगी, जिसको आप कलेक्ट करके आगे penetration testing में काम ले सकते हैं या फिर उसको कलेक्ट करके बाद में उसका यूज ले सकते हैं। सो गाइस, ये था आज का सेशन जिसके अंदर आपने देखा कि कैसे आप enum4linux tool को यूज कर सकते हैं और उससे इन्फॉर्मेशन गैदरिंग या फिर Enumeration कर सकते हैं। और अब मिलते हैं अगली वीडियो में एनबीटी स्कैन टूल के ऊपर प्रैक्टिकल लेकर। तब तक के लिए stay safe, stay secure, thank you and happy learning.